नमस्कार, ये आकाशवाणी है। अभी आप नुरी शोभा से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार, महिला सैनिकों के मातृत्व, शिशु देखभाल और दत्तक ग्रहण अवकाश से जुड़े प्रस्ताव को रक्षा मंत्री ने दी मंजूरी। मिजोरम विधानसभा चुनाव और छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के पहले चरण के लिए चुनाव प्रचार आज शाम समाप्त हो जाएगा। देश के प्रधानमंत्री और भाजपा वरिष्ठ नेता नरेंद्र मोदी ने आज मध्य प्रदेश के सिवनी में एक चुनावी रैली को संबोधित किया। दिल्ली में वायु प्रदूषण बढ़ने के कारण प्राथमिक विद्यालय 10 नवंबर तक बंद। आईसीसी क्रिकेट विश्व कप में आज भारत का मुकाबला दक्षिण अफ्रीका से। अब समाचार विस्तार से। अब सभी महिला सैनिकों को मातृत्व, शिशु देखभाल और दत्तक ग्रहण अवकाश समान रूप से मिलेगा। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इससे जुड़े प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। यह छुट्टी सेना में सभी ओहदों पर कार्यरत महिला सैन्य कर्मियों को समान रूप से मिलेगी, चाहे वह अधिकारी हो या न हो। रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि यह सुविधा महिलाओं के पारिवारिक और सामाजिक मुद्दों के समाधान में दीर्घकालिक महत्व की साबित होगी। इससे सेना में उनकी कामकाजी परिस्थितियाँ बेहतर होंगी और वे अपने पेशेवर और पारिवारिक जीवन के बीच संतुलन बिठा सकेंगे। सैनिक में सभी महिला कर्मियों के लिए मातृत्व, शिशु देखभाल और दत्तक ग्रहण अवकाश उपलब्ध की सुविधा सेना के तीनों अंगों के लिए एक बड़ा परिवर्तन है। वर्ष 2019 में थल सेना में सैन्य पुलिस कोर में महिला सैनिकों की भर्ती शुरू हुई थी। मिजोरम में एक चरण के विधानसभा चुनाव और छत्तीसगढ़ में पहले चरण के विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार आज शाम समाप्त हो रहा है। मिजोरम में सभी 40 विधानसभा क्षेत्रों और छत्तीसगढ़ में 90 विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र में से 20 के लिए मंगलवार को मतदान होगा। मतगणना 3 दिसंबर को होगी। निर्वाचन आयोग ने सभी राजनीतिक दलों से अपील की है कि वे अपने नेताओं और प्रचारकर्ताओं को प्रचार समाप्त होने से अगले 48 घंटे तक सोशल मीडिया सहित किसी भी समाचार माध्यम में कोई बयानबाजी न करने की सलाह दे। इस अवधि के दौरान स्टार प्रचारकों और अन्य राजनेताओं को संवाददाता सम्मेलन आयोजित करने और साक्षात्कार देने से बचने की सलाह दी है। जनप्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ इक्यावन के अनुसार प्रचार समाप्त होने के मतदान समाप्त होने तक के 48 घंटे के दौरान सिनेमाटोग्राफ, टेलीविजन या ऐसे किसी अन्य माध्यम से चुनाव संबंधी किसी भी सामग्री का प्रदर्शन निषेध है। देश के प्रधानमंत्री और भाजपा वरिष्ठ नेता नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भाजपा की प्राथमिकता गरीब और मध्य वर्ग का जीवन आसान बनाना है, इसलिए हमारी सभी योजनाओं में इन वर्गों का ध्यान रखा जाता है। मध्य प्रदेश के सिवनी में आज एक चुनाव रैली में आदिवासियों के कल्याण की विभिन्न योजनाओं का उल्लेख करते हुए श्री मोदी ने कहा कि आदिवासी समाज सदियों से पूज्य रहा है, लेकिन केंद्र सरकार में पहली बार जनजातीय मंत्रालय अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने बन, बनाया था। अब आदिवासी समुदाय को गुमराह किया जा रहा है, जबकि जनजातीय गौरव दिवस हमने शुरू किया। जबलपुर में रानी दुर्गावती स्मारक बना रहे हैं और बेगा भरिया और सहर सहरिया जनजाति की सुध भी हमने ली है। श्री मोदी ने बताया कि जल्द ही इस वर्ग के कल्याण के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए के बजट के साथ एक योजना शुरू की जा रही है। प्रधानमंत्री ने बताया कि मध्यम और गरीब वर्गों की सुविधा के लिए हम हमने मोबाइल फोन में सभी सुविधाएं उपलब्ध करा दी है। श्री मोदी ने बताया कि मोबाइल फोन की कीमत भी भाजपा सरकार की वजह से कम है। कांग्रेस के समय केवल दो फैक्ट्रियां मोबाइल बनाती थी, अब 200 बना रही है। उन्होंने कहा कि हमने मोबाइल डाटा भी सस्ता कर दिया ताकि सुविधाओं का लाभ उठाया जा सके। प्रधानमंत्री ने कहा कि देश को सुशासन और निरंतर विकास चाहिए और इसीलिए देश और प्रदेश में भाजपा सरकार चाहिए, क्योंकि भाजपा मतलब विकास की गारंटी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि अगले वर्ष के आम चुनाव में देश की जनता सभी संबंधों को तोड़ना भारतीय जनता पार्टी को समर्थन देगी। कल नई दिल्ली में हिंदुस्तान टाइम्स लीडरशिप सम्मेलन में उन्होंने कहा कि उनकी सरकार ने विकसित भारत के निर्माण की आधारशिला रखने के लिए कई वास्तविक और अनुमानित बाधाओं को पार किया है। श्री मोदी ने कहा कि पिछले पांच वर्षों में तेरह करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकाला गया है। उन्होंने इस बात पर बल दिया कि गरीबी से मुक्त नारों से नहीं बल्कि समाधान से ही संभव है। प्रधानमंत्री ने कहा कि उनकी सरकार के कार्यकाल में लोगों को जीवन स्तर बेहतर हुआ है और निर्धनों की गरीबी से ऊपर उठने में मदद मिली है। प्रधानमंत्री ने कहा कि वर्ष 2014 में भारत ने नई बाधा पार की है। उन्होंने कहा कि देश के समक्ष परिवारवाद और भाई भतीजावाद जैसी वास्तविक समस्याएं थी। श्री मोदी ने कहा कि आज हर कोई यह तस्वीर कर रहा है कि अच्छी अर्थव्यवस्था भी अच्छी राजनीति हो सकती है। उन्होंने कहा कि उनकी सरकार की बेहतर आर्थिक नीतियों के कारण देश में प्रगति के नए अवसर खुले हैं। श्री मोदी ने कहा कि 10 वर्ष पूरे पूर्व के मुकाबले अब देश में आयकर दाताओं की संख्या लगभग दोगुनी होकर साढ़े सात करोड़ हो गई है। उन्होंने कहा कि देश का मध्य वर्ग हर विकास यात्रा में अग्रणी रहा है। बात चाहे खेल की हो, स्टार्टअप की हो, अंतरिक्ष की हो या तकनीक की। प्रधानमंत्री ने कहा कि बढ़, बढ़ता मध्य वर्ग और देश में घटती गरीबी अर्थ चक्र को बड़ा करने में सहायक हो रही है। उन्होंने कहा कि नया मध्य वर्ग देश में उपभोग वृद्धि को तेज करने में बड़ी शक्ति के रूप में उभरा है। श्री मोदी ने विश्वास व्यक्त किया कि उनके तीसरे कार्यकाल में भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगी। प्रदूषण के बढ़ते स्तर के मद्देनजर दिल्ली के सभी प्राथमिक विद्यालयों को 10 नवंबर तक बंद कर दिया गया है। दिल्ली की शिक्षा मंत्री आतिशी ने सोशल मीडिया पोस्ट में बताया है कि कक्षा छठी से बारहवीं तक ऑनलाइन क्लास आयोजित की जाएँगी। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार आज सुबह 10 बजे दिल्ली का वायु गुणवत्ता सूचकांक चार दर्ज किया गया। रियाद में आयोजित प्रवासी परिचय कार्यक्रम के दौरान तीन दिन के राज्य दिवसों में भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विविधताओं का प्रभावशाली प्रदर्शन किया गया। इस भव्य कार्यक्रम में भारत के 12 राज्य भाग ले रहे हैं। कार्यक्रम में भाग ले रहे गुजरात समूह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा रचित गीतों पर गरबा नृत्य की प्रस्तुति दी। गरबा, डांडिया और तिमिली नृत्य ने दर्शकों को दर्शकों को नवरात्रि और दीपावली उत्सव की अनुभूति प्रदान की। इस कार्यक्रम में उत्तर प्रदेश, पंजाब, दिल्ली, राजस्थान, ओडिशा, महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु, कर्नाटक, केंद्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और केरल भाग ले रहे हैं। प्रत्येक राज्य ने अपनी अनूठी संस्कृति, परंपरा और व्यंजनों की झलकियाँ प्रस्तुत की। विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा है कि भारत 2025 तक शीर्ष पाँच वैश्विक जैव विनिर्माण केंद्रों में शामिल हो जाएगा। उन्होंने कहा, जैव प्रौद्योगिकी में वैश्विक व्यापार का एक महत्वपूर्ण साधन बनने की क्षमता है। यह भारत की समग्र अर्थव्यवस्था में योगदान देगा। अगले महीने नई दिल्ली में आयोजित होने वाली ग्लोबल बायो इंडिया 2023 की वेबसाइट शुरू करते हुए डॉक्टर सिंह ने कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में पिछले नौ वर्षों में भारतीय जैव अर्थव्यवस्था ने वर्ष दो वर्ष दर वर्ष दोहरे अंक की विकास कर दर देखी है। उन्होंने कहा, भारत को अब दुनिया के शीर्ष बारह जैव प्रौद्योगिकी देशों में शामिल किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि 2014 में भारत की जैव अर्थव्यवस्था लगभग 10 अरब डॉलर थी और आज यह 80 अरब डॉलर है। उन्होंने कहा, केवल नौ वर्षों में यह आठ गुना बढ़ गया है। वर्ष 2030 तक इसके तीन अरब डॉलर होने की संभावना है। डॉक्टर सिंह ने कहा, आने वाले समय में जैव अर्थव्यवस्था लोगों की आजीविका के एक विशाल स्रोत बनने जा रहा है। नेपाल के पश्चिमी हिस्से में कल के विनाशकारी भूकंप में मृतकों की संख्या एक सौ सत्तावन पहुँच गई है। भूकंप के सेक में सैकड़ों लोग घायल हुए हैं। ध्वस्त हुए घरों और इमारतों के मलबों में फंसे होने से मृतकों की संख्या बढ़ने की आशंका है। राष्ट्रीय भूकंप विज्ञान केंद्र के अनुसार अयोध्या से लगभग 227 किलोमीटर उत्तर और काठमांडू से 331 किलोमीटर पश्चिम उत्तर पश्चिम में जाजरकोट ज़िले में कल देर रात 6.4 की तीव्रता का भूकंप आया। बिहार के आपदा प्रबंधन विभाग ने कहा कि भूकंप के झटके पटना, कटिहार, पूर्वी चंपारण, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, पश्चिमी चंपारण, सासाराम, नवादा और नेपाल भारत सीमा से लेकर कई अन्य जिलों में महसूस किए गए हैं। भूकंप के तेज झटके 500 किलोमीटर दूर नई दिल्ली में भी महसूस किए गए। इसी के साथ समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।